घर पर बनाएंगे halwai jaise mewa के laddu, जिसमें है प्रोटीन, कैल्शियम, फाइबर और बहुत सारे पोषक तत्व भी, जो शरीर को देंगे ताकत, दिमाग को रखेंगे तेज। बिना चीनी बिना गुड़ के प्राकृतिक मिठास के साथ बहुत कम घी में इसको हम बनाएंगे, जो लगेंगे आपको बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट।
नमस्ते, मैं हूं दीपाली, cook with deepali में आप मेरे साथ हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस मज़ेदार सी रेसिपी को।
इन ताकत वाले मेवे के लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले दो टेबलस्पून कढ़ाई में देसी घी को डालकर गर्म करके इसमें आधा कप बादाम को डाला है। मीडियम फ्लेम पर डेढ़ से दो मिनट के लिए इसे चला लेंगे। बादाम में vitamin E, B, iron, calcium जैसे कई पोषक तत्व होते हैं और ये हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होते हैं। जैसे ही बादाम हल्के से सिक जाए तब इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे एक चौथाई कप काजू और इतना ही अखरोट डाल रहे हैं। इन्हें भी बादाम के साथ हल्का सा कलर चेंज होने तक फ्राई करेंगे। काजू कोलेस्ट्रॉल कम करता है, विटामिन मिनरल्स का अच्छा सोर्स भी होता है ये। अखरोट दिमाग और हार्ट के लिए काफ़ी अच्छा रहता है। सारे नट्स किसी ना किसी तरह से बहुत फ़ायदा करते हैं और इन्हें कभी ना कभी किसी तरह से खाना ज़रूर चाहिए। तीनों मेवा अच्छे से फ्राई हो चुकी हैं, कलर चेंज हो गया है। कढ़ाई से इन्हें बाहर निकाल लेंगे। ये मेवे निकाल लेने के बाद जो ये बचा हुआ घी है उसमें हमने डाल दिए हैं दो टेबल स्पून मगज और दो टेबल स्पून पम्पकिन सीड्स को। अगर आपके पास सनफ्लावर सीड्स हो तो वो भी डाल सकते हैं इसमें। जब तक ये बीज हल्के से सिक ना जाए, चटकने ना लगे, तब तक इसको चलाएंगे। ये बीज भी बहुत ज़्यादा फायदा करते हैं। अब ये देखिए बीज सिक चुके हैं। इसमें अब हम डालेंगे एक कप कद्दूकस किया हुआ सूखा नारियल का गोला। कुछ देर इसको भी चलाएंगे। गरी का कलर बहुत जल्दी चेंज हो जाता है, इसलिए लगातार इसको चलाना है। गैस की फ्लेम आप चाहें तो लो मीडियम कर सकते हैं इस समय। ऐसे तो ये सारी चीज़ें कोई नहीं खाता है, लेकिन इनके इस तरह से लड्डू बनाएंगे तो बच्चे बड़े सब मज़े से खाएंगे। गरी को हमने तीन से चार मिनट के लिए चला लिया है। अब इसमें हम दो टेबल स्पून पोस्ता दानों को डालेंगे, ये भी बहुत फायदेमंद होता है। हमने इसमें गरी का गोला डाला है, आप चाहें तो गरी का बुरादा भी डाल सकते हैं, यानी डेसिकेटेड कोकोनट को। ये देखिए सारी चीज़ें हमारी सिक चुकी हैं, कढ़ाई से इसको बाहर निकाल लेंगे। काजू, बादाम, अखरोट ठंडे हो चुके हैं। चाकू से काटकर छोटे-छोटे इसके टुकड़े कर लेंगे, क्योंकि हलवाई वाले जो मेवे के लड्डू बनाते हैं वो इसी तरह से टुकड़े काट कर डालते हैं। आप चाहे तो इन मेवे का पाउडर बना सकते हैं। ये देखिए सबको मैंने काट लिया है। ये हमने एक कप खजूर यानी dates लिए हैं। इनके बीज की गुठलियों को निकाल देंगे और इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर लेंगे। चीनी नहीं, गुड़ नहीं, इन लड्डुओं को प्राकृतिक मिठास जो खजूर में होती है उससे बनाएंगे। अगर खजूर नहीं है आपके पास तो आप जो सूखा हुआ छुआरा होता है पानी में डालकर उसको फुला लें और फिर बीज की गुठली को निकालकर उसको पीसकर पाउडर बना लें। उस तरह से भी आप लड्डू बना सकते हैं। सारे खजूर को हमने काट लिया है, मिक्सी के जार में इसको डालेंगे और इसको पीस लेते हैं। बिना पानी डाले ऐसे ही पीसना है। फिर प्लेट में निकाल लेंगे इसको। ये देखिए प्लेट में निकाल लिया है पीसकर। उसी कढ़ाई को पोंछकर हमने फिर से ले लिया है। इसमें एक टेबल स्पून देसी घी को डालेंगे, खजूर के पेस्ट को इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर चलाते हुए इसे सॉफ्ट कर लेंगे।
अगर आप लड्डुओं को और ज़्यादा मीठा बनाना चाहते हैं तो थोड़े से खजूर और बढ़ा लीजिए इसमें। बस इसी तरह से चलाते हुए ये देखिए हमने इसको सॉफ्ट कर लिया है। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट हो चुका है ये। अभी तक केवल हमने तीन टेबल स्पून देसी घी ही डाला इसमें। खजूर के सॉफ्ट हो जाने के बाद सारी मेवा इसी कढ़ाई में डालकर मिला लेंगे, जिससे खजूर और मेवा अच्छे से मिल सके। आपको और देसी घी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि इन मेवों में भी अपना ऑयल होता है। सारी मेवा को लो मीडियम फ्लेम पर ही मिलाएं, नहीं तो मिक्सचर जल भी सकता है। ये मिक्सचर अच्छे से मिल चुका है। गैस को अब बंद कर देंगे और इसे इतना ठंडा करेंगे कि आप इसे छू सकें। ये देखिए अब ये हल्का सा ठंडा हो चुका है, छूने लायक हो गया है ये। थोड़ा थोड़ा मिक्सचर लेंगे, लड्डू बना लेंगे इसके। ये देखिए इस तरह से हमने लड्डू का इसे शेप दे दिया है। इसे गरम गरम ही बनाएं तभी ये लड्डू बन पाएंगे। मिक्सचर अगर ठंडा हो जाए तो फिर से इसे हल्का सा गरम कर लें, नहीं तो इसमें थोड़ा सा शहद या फिर गुड़ का सिरप बनाकर डाल सकते हैं और इस तरह से लड्डू बना लीजिए सारे। ये लीजिए सारे लड्डू हमने बना लिए हैं। हर रोज एक लड्डू जरूर खाएं, फिर आप इसके फायदे देखिए। महीने भर स्टोर करके रखिए, बिल्कुल खराब नहीं होंगे ये। ये हर कोई खा सकता है, इतने सॉफ्ट बने हैं ये। व्रत में इसे खाइए या फिर सर्दियों में इसे बनाकर खाइए, बहुत फायदा करेंगे ये आपको। लड्डू की ये रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक और शेयर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए।